Hello friend, popular TV serial Ish Ishq Ka Rab Rakha के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि मेघला से खफा होके रणवीर ने तोड़ा अपना रिश्ता तो वहीं चंदन ने तोड़ी अपनी चुप्पी और किया पंद्रह साल पुराने राज का बड़ा खुलासा। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ रणवीर और मेघला के बीच फिर एक बार बड़ी गलतफहमी हो जाएगी और जिसके चलते मेघला रणवीर से रिश्ता तोड़ देगी तो वहीं रणवीर भी अपने दिल को समझा लेगा कि उसका और मेघला का कोई फ्यूचर नहीं है साथ में। इसलिए इस बार रणबीर भी ये बड़ा फैसला कर लेगा कि वो मेघला से शादी नहीं करेगा और ना ही उसे कोई रिश्ता रखने की कोशिश करेगा। जहां रणवीर के पास मेघला के पिता चंदन का फ़ोन आने वाला है तो वहीं रणवीर चंदन से माफ़ी मांगते हुए ये कहते हुए नजर आएगा कि मुझे माफ़ कीजिएगा, लेकिन अब मेरी और मेघला की शादी नहीं हो सकती, क्योंकि मुझे ये बात अच्छे से समझ आ गई है कि मेघला ना तो मुझसे, मुझे पसंद करती है और ना ही वो मुझसे शादी करना चाहती है। वो मेरे साथ ज़बरदस्ती शादी करके कभी खुश नहीं रह पाएगी। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां चंदन कहते हुए नजर आने वाला है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है रणवीर बेटा, जैसा तुम सोच रहे हो और समझ रहे हो। तुम मेघला की बातों में बिल्कुल भी मत आना, क्योंकि मेघला इस वक्त बड़ी कश्मकश में फंसी हुई है। उसे खुद ही नहीं पता कि आखिर वो क्या चाहती है। मेघला बहुत ही भोली भाली और सीधी सादी सी लड़की है। वो बेचारी बच्ची इस बड़े राज से बेखबर है कि वास्तव में वो मेरी बेटी है ही नहीं, क्योंकि आज तक मैंने कभी ये बात उसे बताई ही नहीं है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ चंदन रणवीर के सामने ये बड़ा खुलासा करते हुए नजर आएगा कि ये बात सच है बेटा, मेघला मेरी सगी बेटी नहीं है, वो पंजाबी कल्चर से बिलोंग करती है, क्योंकि वो और उसके माता-पिता पंजाबी थे। मैंने तो बस उसे अडॉप्ट किया था, अपनी बच्ची की तरह उसे प्यार दिया था। मेघला हमारे परिवार को अपना मानती है, इसलिए बचपन से लेकर आज तक वो हमारे परिवार की खुशियों के लिए अपनी खुशियों की कुर्बानी देती आई है। उसने अपनी बड़ी बहन अत्रेजा की खुशी के लिए अपनी हर एक चीज़ सेक्रीफाइस की है और उसके लिए ही वो आज अपने प्यार तक की कुर्बानी देने को तैयार है। मेघला सिर्फ और सिर्फ तुमसे ही प्यार करती है। उसने अपने दिल की सारी बातें अपनी डायरी में लिखी हुई थी, जिसे मैंने पढ़ ली थी और मुझे पता चल गया था मेघला के दिल में तुम्हारे लिए कितना सारा प्यार और फीलिंग्स है, लेकिन वो ये बात किसी को नहीं बताएगी क्योंकि वो अत्रेजा के लिए अपने प्यार तक की कुर्बानी दे देगी। तो वही दोस्तों, चंदन के खुलासे के बाद रणवीर लेगा बड़ा फैसला। और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।